नमस्ते, कारकम्य उपस्तित्स, पुज्य संतगण, गुज्रात के राजपाल, आचार्य देविवरत जी, मंत्री परिशत के मेरे साथी, पुर्शत्म रुपाला जी, आरे समाज के विविन्न संगठनों से जुड़े हुए सभी पदादी करिवन, अन्य महनुभाव, देवी और सजनों, देश स्वामी दयानन सरस्वती जी की दोसों भी जन्म जैन्ती मना रहा है, मेरी इच्छा थी, कि मैं स्वयम, स्वामी जी की जन्म भुमी टंकारा पहुंता, लेकिन ये संभव नहीं हो पाया, मैं मन से, रदय से, आप सब के बीच ही ही हूँ, मुझे खुशी है, कि स्वामी जी के योगदानों को याद करने के लिए, उन्हें जन्म जन्म तक पहुंचाने के लिए, आर्य समाच ये महुत्सव मना रहा है। मुझे पिछले वर्ष इस उत्सव के सुभारम में भाग लेने का अउसर मिला था। जिस महापुर्ष का योगदान इतना अप्रतीम हो, उन से जुड़े महुत्सव का इतना व्यापक होना स्वाभाविक है। मुझे विश्वास है कि ए आयोजन हमारी नई पीड़ी को महर्ची दयानन के जीवन से परिचित करवाने का प्रभावी माध्यम बनेगा। साथियो, मेरा सवभाग्य रहा कि स्वामी जी की जन्मभुमी गुजराप में मुझे जन्म मिला। उनकी कर्मभुमी हर्याना लंबे समय तक मुझे भी उस हर्याना के जीवन को नीकर से जानने समझने का और वहां कार्य करने का आउसर मिला। इसलिए स्वाभावित तोर पर मेरे जीवन में उनका एक अलग प्रभाव है। उनकी अपनी एक भुमी का है। मैं आज इस आउसर पर महर्ची दयानंजी के चर्णों में प्रणाम करता हूं। उन्हें नमन करता हूं। देश विदेश में रहने वाले उनके करोड़ों अनुयाईयों को भी जन्म जैन्ती की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं। साथियों इतिहास में कुछ दिन, कुछ ख्षन, कुछ पल ऐसे आते हैं जो भविश्य की दिशा को ही बदल देते हैं। आज से 200 वर्ष पहले दयानन जी का जन्म ऐसा ही अभुद्पुर्वपल था। ये वो दोर था जब गुलामी में फसे भारत के लोग अपनी चेतना खो रहे थे। स्वामी दयानन जी ने तब देश को बताया कि कैसे हमारी रूधियां और अंदविस्वात ने देश को जकड़ा हुआ है। इन रूधियों ने हमारे वैज्ञानिक चिंतन को कमजोर कर दिया था। इन सामाजिक बुराईयों ने हमारी एक्ता पर प्रहार किया था। समाज का एक वर्ग भारतिय संस्कृति और आध्यात्म से लगातार दूर जा रहा था। ऐसे समय में स्वामी दयानंजी ने वेदों की और लोटो इसका आहवान किया। उन्होंने वेदों पर भाश्य लिखे तार्किक व्याख्या कि उन्होंने रूजियों पर खुल कर प्रहार किया। और ये बताया कि भारतिय दर्शन का वास्तविक स्वरूप क्या है। इसका परणाम ये हुआ कि समाज में आत्म विश्वास लोटने लगा। लोग वैदिक धर्म को जानने लगे और उसकी जड़ों से जुडने लगे। साथियों हमारी सामाजी कूरितियों को महरा बनाकर अंग्रेजी हुकुमत हमें नीज्या दिखाने की कोशिश करती थी। सामाजिक बदलाव का हवाला देकर तब कुछ लोगों द्वारा अंग्रेजी राज को सही ठहराय जाता था। ऐसे कालखंड में स्वामी दयानन जी के पदारपन से जब सब साजिसों को गहरा धक्का रगा। लाला लच्पतराय, रामप्रथाद बिश्मल, स्वामी स्रधानन, क्रांती कार्यों के पुरी स्रंखला तयार हुई, जो आर्य समाज से प्रभावित थी। इसलिए दयानन जी केवल एक वैदिक रुशी ही नहीं थे, वो एक राष्ट चेतना के रुशी भी थे। साथियों, स्वामी दयानन जी के जन्म के 200 वर्स का ये पड़ा उस समय आया है, जब भारत अपने अमृत काल के प्रारंबिक वर्षों में है। स्वामी दयानन जी भारत के उजबल भविश का सपना देखने वाले संत थे। भारत को लेकर स्वामी जी के मन में जो विश्वास था, अमृत काल में हमें उसी विश्वास को अपने आत्म विश्वास में बदलना होगा। स्वामी दयानन आधुनिकता के पैरोकार थे, मारदर्शक थे, उनसे प्रेणा लेते हुए। आप सभी को भी, हम सभी को भी इस अमृत काल में भारत को आधुनिकता की तरब ले जाना है। हमारे देश को, हमारे भारत को विश्विद भारत बनाना है। आज आर्य समाज के देश और दुनिया में धाई हजार से ज़्यादा स्कूल हैं। कॉलेज और युनिवर्सिटीज हैं। आप सभी चार सो से ज़्यादा गुरुकुल में विध्यार्थियों को सिक्षित प्रसिक्षित कर रहे हैं। मैं चाहूंगा कि आर्य समाज 21 सदी के इस दसक में एक नई उर्जा के साथ राष्ट निर्मान के अभ्यानों की जिम्मेदारी उठाए। दीएवी समस्तान महर्थि दयानन सरस्वती जी की एक जीती जाती स्मुर्ती है, प्रेरणा है, चैतन्य भूमी है। हम उनको निरंतर ससक्त करेंगे, तो ये महर्थि दयानन जी को हमारी पुन्य सर्दांजली होगी। भारतिय चरित्र से जुड़ी शिक्षा व्यवस्ता आज की बड़ी जरुरत है। आरे समाज के विद्याले इसके बड़े केंद्र रहे हैं। राष्ट्रिय शिक्षा नीति के जरिये देश अब इसे विस्तार दे रहा है। हम इन प्रयासों से समाज को जोड़ें ये हमारी जिम्मेदारी है। आज चाहे लोकल के लिए वोकल का विशय हो, आत्म निर्भर भारत अभ्यान हो, परियावरण के लिए देश के प्रयास हो, जल समरक्षन, स्वच्छ भारत अभ्यान, ऐसे अनेक अभ्यान हो। आज की आधुनिक जिवन शैली में प्रक्रुती के लिए न्याय सुनिशित करने वाला मिशन लाइफ हो। हमारे मिलेट्स श्री अन्न को प्रसान देना हो। योग हो, फिटनेस हो, स्पोर्ट्स में जादा से जादा आना हो। आर्य समाज के शिक्षा समस्तान इन में पढ़ने वाले विद्यारती सब मिलकर के एक बहुत बड़ी शक्ती हैं। ये सब बहुत बड़ी भूमी का निभा सकते हैं। आपके समस्तानों में जो विद्यारती हैं, उनमें बड़ी संख्या ऐसे योगों की भी है, जो अठारा वर्ष पार कर चुके हैं। उन सभी का नाम वाटर लिस्ट में वो मतदान का महत्व समझे, ये दाईत्व समझना भी आप सभी वरिष्टों की जिम्मेदारी है। इस वर्ष से आर्य समाज की स्थापना का एक सो पचाश्वा वर्ष भी आरभ होने जा रहा है। मैं चाहूंगा कि हम सब इतने बड़े अवसर को अपने प्रयासों, अपनी उपलब्दियं, उसे सच्पुत में यादगार बनाएं। साथियों, प्राकृतिक खेती भी एक ऐसा विशा हैं, जो सभी विद्यार्थियों को लिए समझना जानना जरूरी है। हमारे आचारिय देवरत जी तो इस दिशा में बहुत मेहनत करते रहे हैं। महर्ची दयानन जी के जन्मक्षेत्र से प्राकृतिक खेती का संदेश, पूरे देश के किसानों को मिले, इस से बहतर और क्या होगा। साथियों, महर्ची दयानन ने अपने दोर में महिलाओं के अधिकारों और उनकी भागिदारी की बात की थी। नई नीतियों के जरिये, इमामदार कोशिसों के जरिये, देश आज अपनी बेटियों को आगे बढ़ा रहा है। कुछ महिने पहले ही देश ने नारी शक्ति बंदन अधिनियम पास करके लोकसभा और विधानसभा में महिला आरक्षन सुनिशित किया है। देश के इन प्रयासों से जन जन को जोड़ना ये आज महर्शी को सच्ची स्रदांजली होगी। और साथियों, इन सभी सामाजिक कारियों के लिए आपके पास भारत सरकार के नवगठीत युवा संगठन की शक्ति भी है। देश के इस सबसे बड़े और सबसे युवा संगठन का नाम मेरा युवा भारत माय भारत है। दयानन सरस्वती जी के सभी अनुव्याईयों से मेरा आगर है कि वो DAV सेक्षिक नेटवर्क से भी विद्यार्थियों को माय भारत से जुड़ने के लिए प्रोसाइद करे। मैं आप सभी को महर्थी दयानन की दोसों भी जैन्ती पर पुन शुब कामनाय देता हूं। एक बार फिल महर्थी दयानन जी को आप सभी संतों को सद्धा पूर्वक प्रणाम करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।